हेलो फ्रेंड्स, आज हम आपके लिए umbrella cut long gown लेकर आए हैं। इसे बनाने के लिए हमने थ्री मीटर फैब्रिक ली है और सबसे पहले हम टॉप पीस की कटिंग करेंगे। तो यहाँ पे हमें टॉप पीस के लिए फैब्रिक को एक बार फोल्ड करना है। तो मैंने फैब्रिक को अर्ज में फोल्ड किया है और अब मैं इसे दोबारा से चौड़ाई में इस तरह से फोल्ड करूँगी। तो यहाँ पे मैंने दूसरी बार इसे चौड़ाई में फोल्ड किया है और एक्स्ट्रा फैब्रिक को आप कट कर लें। तो यहाँ पे मैंने टॉप पीस के लिए फैब्रिक को आ, कट कर लिया और ये हमारी फुल लेयर में है और ये खुली साइड है फैब्रिक की, ये बंद साइड है। सबसे पहले मैं लेंथ ले रही हूँ। टॉप पीस मैं सोलह इंच का तैयार करूँगी। तो पहले आप फिक्स मार्क करें सोलह इंच पर और एक इंच फैब्रिक मैं सिलाई के लिए ऐड कर रही हूँ। और ये मार्क जो किए हैं, अब हम ये लाइन ड्रॉ कर रहे हैं। बंद साइड की तरफ इंची टेप को रखूँगी। शोल्डर में सात इंच ले रही हूँ, जो भी हो आप हाफ लें क्योंकि फैब्रिक फोल्ड है। इसके बाद आर्म होल्स की लेंथ ले रही हूँ। बड़ी ड्रेस में आर्म होल्स की लेंथ सात इंच लेते हैं। सात इंच पे मार्क करके लाइन ड्रॉ की है खुली साइड की तरफ। और यहाँ पे हमें चौड़ाई का फोर्थ भाग लेना है। चौड़ाई है चालीस तो फोर्थ हुआ दस और टू इंच दो इंच फैब्रिक मैं यहाँ पे मार्जिन के लिए ऐड कर रही हूँ। कमर, यहाँ पे हम कमर की ड्राफ्टिंग करेंगे। कमर साइज़ है चौंतीस इंच और फोर्थ हुआ साढ़े आठ इंच। और यहाँ पे जो मैं फैब्रिक ऐड करूँगी ढाई इंच फैब्रिक ऐड कर रही हूँ क्योंकि यहाँ पे मुझे चुन्नट भी ऐड करनी है। अब हम ये लाइन ड्रॉ करेंगे जो हमने मार्क किए हैं। अब मैं आर्म होल्स की ड्राफ्टिंग करूँगी। तो इंची टेप को यहाँ कोने पर रखेंगे। डेढ़ इंच तक हमें तिरछी लाइन ड्रॉ करनी है और गोलाई करनी है। ये बैक आर्म होल्स की ड्राफ्टिंग है और फ्रंट आर्म होल्स की ड्राफ्टिंग के लिए इसी लाइन से हाफ इंच की दूरी पर हम दूसरी लाइन ड्रॉ करेंगे और ये हमारे फ्रंट आर्म होल्स की ड्राफ्टिंग होती है। वन साइड की तरफ इंची टेप को रखना है और गले की चौड़ाई मैं तीन इंच ले रही हूँ और गले की लेंथ मैं चार इंच ले रही हूँ। ऐसे हमें बॉक्स बनाना है और यहाँ पे हमें एक इंच पर ऐसे गोलाई करनी है। शोल्डर हाफ इंच डाउन करूँगी। ड्राफ्टिंग हो गई है, अब हम कटिंग करेंगे। पहले हम इसे बॉटम पार्ट से कट करेंगे, फिर दोनों गले में साथ में ही कट करूँगी, फिर शोल्डर की तरफ से हमें इसे कट करना है, फिर बैक आर्म होल्स की कटिंग करनी है और फिर आप इसे साइड से कट कर लें। इसके बाद एक पीस को हमें अलग करना है, जो बैक पीस रहेगा फ्रंट पीस को अच्छे से फोल्ड करें और यहाँ पे आप फ्रंट आर्म होल्स की कटिंग कर लें। तो यहाँ पे मैंने टॉप पीस की कटिंग कंप्लीट कर ली है। सेम ऐसे ही टू पीस आप लाइनिंग के लिए भी कट कर लें टॉप पीस के। अब मैं आपको स्कर्ट पीस की कटिंग करना बता रही हूँ। तो यहाँ पे हमें स्कर्ट पीस के लिए फैब्रिक ली है।
और इस फैब्रिक को हमें एक बार फोल्ड करना है। तो यहाँ पे मैंने फैब्रिक को एक बार फोल्ड किया है, फिर हम इसे ऐसे तिरछा फोल्ड करेंगे। तो यहाँ पे मैंने इसे तिरछा फोल्ड किया है ऐसे। यहाँ जो मैं मार्क कर रही हूँ ये यहाँ तक फुल लेयर में है और बाकी की टू लेयर में है। यहाँ पे हम कमर की ड्राफ्टिंग करेंगे। कमर साइज़ हमने साढ़े आठ इंच लिया है, तो यहाँ भी हम साढ़े आठ इंच तक ऐसी लाइन ड्रॉ करेंगे और एक इंच फैब्रिक मार्जिन के लिए हमने ऐड की है। तो यहाँ पे हमने साढ़े पहले हमने साढ़े आठ इंच पे मार्क किया है और एक इंच फैब्रिक मार्जिन के लिए अधिक ऐड की है। अब वन साइड की तरफ आप इंची टेप को रखें और देखें जो लाइन हमने ड्रॉ की है ये कितनी है, ये साढ़े बारह इंच है। तो ऐसे ही हम कोने पर इंची टेप को रखते हुए साढ़े बारह इंच पर मार्क करते हुए लाइन ड्रॉ करेंगे ताकि इसमें थोड़ी सी गोलाई आ जाए। तो मैंने ऐसे ही साढ़े बारह इंच पे मार्क करके ये लाइन ड्रॉ की है। अब हमें यहाँ से, अब हमें यहाँ पे इंची टेप को रखना है और जो हम ये स्कर्ट पीस तैयार करेंगे ये हम अड़तीस इंच का तैयार करेंगे। तो हम लेंथ ले रहे हैं इसकी चालीस इंच। तो यहाँ पे हमें इंची टेप को रखना है और चालीस इंच पे मार्क करना है। इसके बाद कोने पर इंची टेप को रखेंगे और ये देखेंगे जो मार्क हमने चालीस इंच पर किया है वो कितना है। साढ़े बारह इंच तो ऊपर का हिस्सा है जो कट हो जाएगा और चालीस इंच ये है। तो हमारा ये हो गया,
तो ये हो गया fifty two point five inch. तो यहाँ पे कोने पर इंची टेप को रखते हुए fifty two point five inch पर हम सर्कल ड्रॉ करेंगे साढ़े बावन इंच पर। तो आप कोने पर इंची टेप को रखते हुए साढ़े बावन इंच पर ऐसे मार्क करें और सर्कल ड्रॉ कर लें।
तो यहाँ पे हमने स्कर्ट पीस की ड्राफ्टिंग कर ली है और जो ये फैब्रिक है ये यहाँ तक फुल लेयर में है।
पहले हम कटिंग कर लेते हैं, बाद में जितनी फैब्रिक बॉटम पार्ट से कम है फिर हम वो फैब्रिक ऐड करेंगे। तो पहले आप इसे कमर की तरफ से कट कर लें, फिर आप इसे बॉटम पार्ट से कट कर लें। तो यहाँ पे हमने एक कटिंग कर ली है। अब जो हमारी टू लेयर में फैब्रिक है उसे भी हमें फुल लेयर में करना है। तो अब हम फैब्रिक रखें लेंगे और कोने से हम इसके ऊपर इस फैब्रिक को रखेंगे, हाफ इंच ऊपर रखेंगे हम इसे ऐसे। फुल लेयर वाली फैब्रिक के हाफ इंच हमें इसे ऊपर रखना है और सेम ड्राफ्टिंग करेंगे। टू लेयर वाली फैब्रिक को देखते हुए आपको मार्क करना है। तो आप इस तरह से देखते हुए आप लाइन ड्रॉ कर लें या फिर आप हाथ से प्रेस करते हुए भी आप पता लगा सकती हैं ये फैब्रिक कहाँ तक है। तो ऐसे आप ये लाइन ड्रॉ कर लें और साइड में भी आप लाइन ड्रॉ कर लें। तो यहाँ पे हमने ये लाइन ड्रॉ कर ली है और ये फैब्रिक भी हमारी फुल लेयर में है और अब आप इसे कट कर लें। तो यहाँ पे हमने ये मार्क कर लिया है, अब हम कटिंग कर रहे हैं। तो इस तरह हमारे स्कर्ट पीस की भी कटिंग कंप्लीट हो गई है। तो गाउन की कटिंग हमारी कंप्लीट हो गई है और अब हम आपको इसे सिलना बता रहे हैं। तो सबसे पहले हम टॉप पीस तैयार करेंगे। तो यहाँ पे हमें टॉप पीस लेना है। टॉप पीस को हम सीधी तरफ़ से रखेंगे और लाइनिंग के लिए जो हमने टू पीस और कट किए थे तो इस पीस को हमें सीधी तरफ़ से रखना है और दूसरे पीस को हम उल्टी तरफ़ से रखेंगे। और पहले हम आर्म होल्स पे और गले पर सिलाई लगाएँगे। तो यहाँ पे हमने आर्म होल्स की तरफ़ और गले की तरफ़ ये सिलाई लगा ली है और आप इसमें छोटे छोटे कट लगा लें और ध्यान रखें सिलाई ना कटे। तो यहाँ पे हम ये कट लगा रहे हैं। आर्म होल्स की तरफ़ और गले की तरफ़ हमने कट लगा लिए हैं और इस पीस को हमने ऐसे सीधा किया है और इसके बाद एक एक सिलाई आप आर्म होल्स की तरफ़ और गले की तरफ़ लगा लें। तो यहाँ पे हमने टॉप पीस को सीधा करके आर्म होल्स की तरफ़ और गले की तरफ़ एक सिलाई और लगा ली है। तो और इसके बाद हम इसे ऐसे फोल्ड करेंगे सेंटर से और वन साइड की तरफ़ इंची टेप रखेंगे और साढ़े तीन इंच पे मार्क करेंगे। लेंथ हम साढ़े पाँच इंच रखेंगे चुन्नट के लिए। सेम ऐसे ही आप दूसरी तरफ़ भी ये ही मार्क कर लें ऐसे पीस को फोल्ड करके। तो दोनों तरफ़ हमने चुन्नट के लिए मार्क कर लिया है और अब आप ये चुन्नट भर लें, ऐसे ये लाइन सेंटर में होनी चाहिए और इस तरह से तिरछी आप सिलाई लगा लें। सेम ऐसे ही आप दूसरी तरफ़ भी सिलाई लगा लें। दोनों तरफ़ हमने ये सिलाई लगा ली है। इस पीस को हम ऐसे सीधा रखेंगे और सेम ऐसे ही आप दूसरे पीस को भी तैयार कर लें, बैक पीस को भी। बस अंतर इतना रहेगा जो हमने ये चुन्नट साढ़े तीन इंच पर भरी है, बैक साइड में हम साढ़े चुन्नट चार इंच पे भरेंगे, लेंथ हम छः इंच रखेंगे। तो हमने ये पीस तैयार कर लिए हैं। अब हमें स्कर्ट पीस लेना है। जो फैब्रिक कम थी जो हमने बाद में कट की थी, आप वो ऐड कर लें। तो यहाँ पे हमने ये फैब्रिक ऐड कर ली है और बॉटम पार्ट से हम इसे ऐसे एक इंच के करीब फोल्ड करेंगे। पहला फोल्ड हाफ़ इंच पर, दूसरा फोल्ड भी हाफ़ इंच पर करना है और सिलाई लगानी है। ऐसे आप पूरे बॉटम पार्ट को फोल्ड कर लें।
तो यहाँ पे हमने बॉटम पार्ट को फोल्ड कर लिया है। आप लेस भी ऐड कर सकती हैं, सिलाई के ऊपर लेस रखें और सिलाई लगा लें। तो यहाँ पे हमने ये लेस ऐड कर ली है बॉटम पार्ट पे। अब वो हमें स्कर्ट पीस, अब हमें टॉप पीस लेना है। तो टॉप पीस के गले के सेंटर पे हमें सीधी लाइन ड्रॉ करके ये लेस ऐड कर ली है। आप किसी भी डिज़ाइन में लेस ऐड कर सकती हैं। इस पीस को हम सीधा रखेंगे। अब हमें स्कर्ट पीस लेना है। स्कर्ट पीस को हमें ऐसे उल्टी तरफ से रखना है और अब आप सिलाई लगा लें यहाँ पे। तो यहाँ पे हमने सिलाई लगा ली है। अब हम ये पीस सीधा करेंगे और सीधा करने के बाद एक लेस आप यहाँ पे भी ऐड कर लें ऐसे, इससे लुक और भी अच्छी आएगी। तो यहाँ पे मैंने ये लेस ऐड कर ली है। सेम ऐसे ही आप दूसरे पीस को भी तैयार कर लें, बॉटम पार्ट पे लेस रख के और टॉप पीस पर भी लेस ऐड कर लें। अब एक पीस को हम सीधा रखेंगे, दूसरे पीस को हमें उल्टी तरफ से रखना है आर्म होल्स पे, और साइड में हमें ये सिलाई लगानी है। ये सिलाई हम बॉटम पार्ट तक लगाएंगे। मेजरमेंट के अकॉर्डिंग आप टॉप पीस में सिलाई लगा लें, जो ड्राफ्टिंग करते टाइम मेजरमेंट था। तो यहाँ पे हमने सिलाई लगा ली है और गाउन हमारा कंप्लीट हो गया। देख लीजिए।